हेलो गाइस, मैं हूं Raj Kuamr Dhakad और आप देख रहे हैं Raj Agriculture Education Channel. दोस्तों, आज से हम मध्य प्रदेश SADO NRAEO की प्रिपरेशन की शुरुआत करवा रहे हैं। दोस्तों, इसमें हम सारा एग्रीकल्चर तैयार करवाएंगे। डाला हूं मैं क्योंकि पढ़ने में मज़ा नहीं आता था। तो दोस्तों, अभी हम लोग आपको कंप्लीट सिलेबस करवाएंगे। हमारी टीम पूरा प्रिपरेशन के लिए लगी हुई है। तो दोस्तों, आज हम एक छोटा सा ट्रायल वीडियो है जिसमें हम एमपी एग्रीकल्चर जो अपडेट है उसके बारे में डालेंगे और इसमें बहुत ही सटीक और करंट वाले क्वेश्चंस हम आपके लिए रखे हैं जो कि स्टेट डिपार्टमेंट के से लिया गया है, तो इसके डाटा का अपन को कंफ्यूजन नहीं है। तो चलो चलते हमारे पहले क्वेश्चन पर। तो हमारा <clears throat> पहला क्वेश्चन आपके सामने, MP has earn the highest award. तो उसमें एमपी जो है ना, उसने हाईएस्ट अवार्ड जो अर्न किया है, आगे पूछेगा क्या पूछ रहा है। Award Krishi Karman given by the government of India in the field of agriculture for dash six, कितने कंजुकेटिव ईयर के जो इतना इसमें डैश छोड़ दिया है। Six consecutive year first option, next is five consecutive year, next is seven consecutive year and fourth one is four consecutive year. तो दोस्तों, आपको जैसे इसके बारे में शायद मालूम होगा सबको, लेकिन बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं, कोई चार कोई पांच बोलता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या है, सिक्स कंजुकेटिव ईयर है। दोस्तों, ये अवार्ड क्यों दिया जाता है? दोस्तों, ये अवार्ड अपने एग्रीकल्चर के फील्ड में अच्छी ग्रोथ और आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए दिया जाता है, ये स्टेट को दिया जाता है। तो इस ये भी आपको पूछा जा सकता है कि कितना मिलेगा। तो हमें कंजुकेटिव ईयर मतलब लगातार छह बार कृषि कर्मण अवार्ड मिल चुका है, लगातार सिक्स टाइम हमें कृषि कर्मण अवार्ड मिल चुका है। तो प्लीज इसको याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, लगातार सिक्स टाइम। नेक्स्ट वन है दोस्तों, हमने इसमें क्वेश्चन फॉर्म नहीं किया है, हमने डायरेक्ट सेंटेंस उठा के लिखा है। जस्ट इसमें ये जो है ना इतना क्वेश्चन लिख दिया है। Our state rank first in the country in the production of dash. तो दोस्तों, हमारे जो स्टेट है तो किस किस में फर्स्ट है प्रोडक्शन में? तो फर्स्ट ऑप्शन है सोयाबीन, सेकंड है ग्राम, थर्ड है उड़द और नेक्स्ट है तुअर, नेक्स्ट है मशरूम, नेक्स्ट है लिनसीड और नेक्स्ट ऑप्शन है ऑल। तो दोस्तों, आपको सबको जैसे मालूम होगा सोयाबीन में हम लोग फर्स्ट हैं, ग्राम में फर्स्ट हैं, सभी को मालूम है। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि हम उड़द में भी फर्स्ट हैं, तुअर में भी फर्स्ट हैं, मसूर में भी फर्स्ट हैं एंड लिनसीड में भी फर्स्ट हैं। ये जो डाटा है दोस्तों स्टे, स्टेट गवर्नमेंट से हमने लिया है, तो इसको आप कंफ्यूज नहीं होना है। मध्य प्रदेश एग्रीकल्चर स्टेट डिपार्टमेंट पर पड़ा हुआ आप देख भी सकते हैं वहाँ जाके।
तो ये सभी ये <clears throat> में हम फर्स्ट हैं। सोयाबीन में फर्स्ट होने के कारण हमें क्या होता है कि हमें सोयाबीन स्टेट बोलते हैं। ग्राम में फर्स्ट होने के कारण हमें ना पल्स में भी हम फर्स्ट में आते हैं, उड़द, तुअर, मसूर। तो आप इसमें से याद रख लीजिए दोस्तों, क्वेश्चन कैसे बनेगा इसमें से हमको ये बड़े दो ऑप्शन छोड़ के कोई सा भी इधर से कोई एक ऑप्शन दे देंगे तो हम लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। तुअर, मसूर और लिनसीड में हम अदर स्टेट को चूज कर लेंगे। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इसलिए मैंने क्वेश्चन रखा है। तो आप इसके सही आंसर क्या है? All, G is the correct answer. Next जो है our state rank second in the country in the production of dash. तो आप ये देखिए कि इसमें हम सेकंड के बारे में पहले फर्स्ट का पूछा था, सेकंड सेकंड का, तो ये कौन सा है? नेक्स्ट मेज, सेसम, रामतिल एंड मूंग। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है ई है। हम सभी इसमें सेकंड सेकंड है प्रोडक्शन में ये। <clears throat> तो आप याद रखिए मेज है, सेसम है, रामतिल है, मूंग है। मूंग में हम सेकंड आते हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे दोस्तों, और ये क्वेश्चन थोड़ी सी गलती के कारण हमसे छूट जाएंगे और हमसे गलत हो जाएंगे, और हमको क्वेश्चन गलत नहीं करना है दोस्तों। आगे और भी बहुत अच्छे क्वेश्चन है, तो पूरा वीडियो देखना बिल्कुल नहीं भूलिए दोस्तों। जैसा कि आपको मालूम है कि स्टेट अपडेट पूछा जाएगा, स्पेशली जो एग्रीकल्चर क्रॉप्स है ना, स्टेट से ज़्यादा पूछी जाएंगी। दोस्तों अगर हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर दें और प्लीज़ पूरा वीडियो देखिए। Next question is our state third in the production of, तो थर्ड किस किस में है हम लोग? वीट में है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। वीट में है, सोरगम में है, बार्ले, और correct answer is all D. तो दोस्तों हम वीट में थर्ड हैं इंडिया में, सोरगम में भी थर्ड हैं, बार्ले में भी थर्ड हैं। तो आप इसको भी याद रखिए। ये जो फर्स्ट सेकंड थर्ड वाला जो कोटा इसमें से पक्का एक और दो क्वेश्चन आएगा। आप नहीं आते हैं तो प्लीज अगर नहीं आए तो आप हमें कमेंट करके बोलना कि सर आपने बोला था कि आएगा और नहीं आया, लेकिन इसमें पक्का क्वेश्चन आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following crop are sown in rabi season abundantly. देखो दोस्तों इसमें स्पेशल रबी सीजन के बारे में बोला है कि रबी सीजन में कौन सी क्रॉप सबसे ज्यादा ग्रो की जाती है। तो आप एक दिए अबंडेंटली मतलब कमर्शियली कौन कौन सी क्रॉप है रबी सीजन की। तो दोस्तों वीट है आपको मालूम है, ग्राम है आपको मालूम, ग्राम में फर्स्ट है, वीट में थर्ड है, पीज है, लेंटिल है, मस्टर्ड है, शुगर केन है एंड लिनसीड है। आपको मालूम होगा दोस्तों इसका जो है ना अब ऑल ई जो है ना करेक्ट आंसर है, क्योंकि ये सभी रबी की कमर्शियल क्रॉप है मध्य प्रदेश की। इसमें रैंक से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे कमर्शियल क्रॉप पूछा है कि रबी सीजन में सबसे ज्यादा कौन सी क्रॉप ग्रो की जाती है। तो आपको इनमें से सारे ऑप्शन याद रखने हैं, wheat, gram, peas, lentil, mustard, sugar cane and linseed, आप ये याद रखिए।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है six one, out of the total geographical area. तो देखो इसमें पहले हमने इतना दे दिया, टोटल जियोग्राफिकल एरिया कितना है, 307 लाख हेक्टेयर है ना। Of the state only about dash 151 lakh hectare are arable. तो इसमें पूछ रहा है जो डैश मतलब कितना परसेंट जो है ना, कितना हेक्टेयर हमारा अरेबल है, मीन्स कल्टीवेटेड एरिया है। तो कल्टीवेटेड एरिया कितना है दोस्तों, देखते हैं, 251, 121 एंड 131, ये सभी लाख हेक्टेयर हैं अरेबल। तो दोस्तों जो करेक्ट आंसर ये है 151.91 lakh hectare is arable, means इतना हमारा कल्टीवेटेड एरिया है, आपको मालूम होगा इतना हमारा कल्टीवेटेड एरिया है। तो प्लीज आप इसको याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप पूछा जा सकता है। Next one is total cultivated area in kharif season in MP. आपने इसमें खरीफ सीजन के बारे में पूछा है कि खरीफ सीजन में का कितना है एरिया मध्य प्रदेश में कल्टीवेटेड एरिया खरीफ सीजन का। तो फर्स्ट ऑप्शन है 145 लाख हेक्टेयर एरिया, ये करेक्ट आंसर है भैया, हमने पहले लिख के दिए हैं, ये एक तरह से हमने प्रिपेयर किया है आपके लिए कि आपको एक ही साथ है। तो दोस्तों जो है ना कितना 119 मतलब 119 लाख हेक्टेयर रबी का है, तो आपको रबी का ही पूछा सकता है, खरीफ का पूछा हमने खरीफ का तो बता दिया, आप रबी का भी याद रखिए। और 115 लाख हेक्टेयर ये तो टोटल अरेबल एरिया है दोस्तों, आपको डेढ़ सौ याद रखना है, डेढ़ सौ का जो आंकड़ा है ना 150, ठीक है, 150 कितना है लाख हेक्टेयर जो है टोटल कल्टीवेटेड एरिया है मध्य प्रदेश का, आपको याद रखना है। इनमें से कोई ना कोई एक क्वेश्चन पक्का आएगा, क्योंकि दोस्तों अब थोड़ा स्टैंडर्ड बढ़ेगा और क्वेश्चन अच्छे पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है what is the crop density of Madhya Pradesh, very important दोस्तों, very very important. Crop density कितना है मध्य प्रदेश की, एग्रोनॉमी वालों को पता हो सकता है लेकिन दूसरे लोगों को इसके बारे में पक्का मालूम नहीं होगा। तो पहला ऑप्शन है 165 है, नेक्स्ट है 9.4 है, 25% है, 135% है। तो दोस्तों इसमें से जो करेक्ट ऑप्शन क्या है, ए 165% जो हमारी है क्रॉप डेंसिटी यहाँ की, कहाँ की, मध्य प्रदेश की 165.70%। अब दोस्तों हमने जो बी ऑप्शन है आपको फिर से इसको भी याद रखिए, 9.4 हमारा क्या है मध्य प्रदेश का जियोग्राफिकल एरिया है, 9.4% क्या है टोटल इंडिया का 9.4% जियोग्राफिकल एरिया है, तो आप इसको भी याद रखिए। जो थर्ड ऑप्शन क्या है, 25% जो क्या है ये हमारे स्टेट का फॉरेस्ट एरिया है, ये हमारे स्टेट का फॉरेस्ट एरिया है, आप याद रखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये हमारे देश का, हमारे स्टेट का फॉरेस्ट एरिया है। और ये लास्ट में क्या है दोस्तों, ये हमारी कंट्री का क्रॉप इंटेंसिटी है, कितना है 135%, कितना है 135%, सभी परसेंट में है।
तो गाइस प्लीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आप इसको लिख भी सकते हैं। तो ये ऐसे क्वेश्चंस पक्का पूछे जाएंगे और आप याद रखिए, इसमें से पक्का आपसे तीन से चार क्वेश्चन आएंगे। Next question is the dash in the Madhya Pradesh are mainly mainly the backbone of the state economy. तो इसमें ये पूछ रहा है कि हमारे स्टेट की इकोनॉमी का बैकबोन क्या है among the following options. First one is mining है, second one is agriculture and agriculture occupations है, थर्ड वन इज फॉरेस्ट है और fourth one is service tax है। तो दोस्तों आपको मालूम है कि हमारे स्टेट की क्या है ना, ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या गांव में रहती है। तो गांव में रहेगी तो गांव में वो लोग सारा काम तो माइनिंग और फॉरेस्ट का करेंगे, तो हमारे देश में क्या करते हैं हम लोग, एग्रीकल्चर करते हैं। तो एग्रीकल्चर एंड एग्रीकल्चर ऑक्यूपेशन हमारे देश का, हमारे स्टेट का, सॉरी देश का नहीं स्टेट का क्या है, बैकबोन है। हमारे देश की जो इकोनॉमी किस पर, हमारे स्टेट की इकोनॉमी किस पर टिकी हुई है, एग्रीकल्चर पर टिकी हुई है। Next is the last, next and last question है, how many percentage of population of Madhya Pradesh lives in rural area. देखो दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए कि हमारे स्टेट की कितनी परसेंट पॉपुलेशन जो गांव में रहती है। तो थ्री फोर्थ परसेंट, तो देखो ये है अबाउट सेवेंटी टू परसेंट। तो दो, दोस्तों दोनों ऑप्शन ही करेक्ट हैं, इसलिए हमने थर्ड ऑप्शन जो है ना बोथ का दिया है। थर्ड ऑप्शन क्या है, हमने बोथ का दिया है। तो क्या है दोस्तों, थ्री फोर्थ परसेंट पॉपुलेशन जो है ना गांव में रहती है और इसी के लगभग कितना होता है, सेवेंटी टू परसेंट होता है। तो आप इसको याद रखिए। और दोस्तों आ, हमारा जो कंटेंट अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और इसको लाइक कर लाइक करके आप शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों को, जिससे कि उनको भी एक इम्पोर्टेंट कंटेंट जो है पढ़ने को मिले। दोस्तों आप हमें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो हमें मोटिवेशन मिलेगा। जितना भी हमें आ, उसमें वॉच टाइम देखेगा उसके हिसाब से मोटिवेशन मिलेगा कि लोगों के द्वारा क्या है। प्लीज़ लाइक एंड कमेंट करना नहीं भूलें। अगर आपको पसंद आया तो हमें सेम एक सेकंड पार्ट दस क्वेश्चन का फिर से लेके आने वाले हैं। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। पढ़ते रहिए और अच्छी रैंक के रैंक के लिए मेहनत करिए।